Hello students, let us learn about regional art and culture. Regional art और कल्चर का मतलब होता है बच्चों स्थानीय कला और संस्कृति। मिडाइवल पीरियड में आर्ट और आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हुआ। आर्किटेक्चर स्पेशली बहुत ही ज़्यादा डेवलप हुआ। इंडो इस्लामिक स्टाइल आर्किटेक्चर के अंदर फ्यूज्ड हुई पेंटिंग्स पेंटिंग्स जिनमें कि मनुस्क्रिप्ट्स के जो सीन्स हैं उनको डिपिक्ट किया गया। ये एक नई हाइट्स पर पहुँची क्योंकि इस समय तक पेपर का इन्वेंशन हो चुका था और अब पाम लीफ की बजाय पेपर के ऊपर चीज़ों को लिखा जाने लगा था। Let us understand about the architecture. Architecture का मतलब होता है स्मारक, किसी स्थापत्य कला कि उस समय पर किस तरह से बिल्डिंग्स को बनाया जाता था। रीजनल स्टाइल थी आर्किटेक्चर की इस पीरियड में, जो कि इंडो इस्लामिक स्टाइल से अलग थी। इंडो इस्लामिक कई जगह जहाँ पर कि मुसलमान राजा थे या सल्तनत पीरियड के जो किंग्स थे, वहाँ पर इंडो इस्लामिक स्टाइल ही हमें देखने को मिलती है, लेकिन कुछ केसेस में रीजनल स्टाइल आर्किटेक्चर की हमें देखने को मिलती है। साथ ही साथ में मिक्सचर मिलता है इंडो इस्लामिक स्टाइल का। बंगाल बंगाल में जब मुस्लिम शासन स्थापित हुआ तो वहाँ पर इंडिपेंडेंट आर्किटेक्चरल स्टाइल सामने आई। फिफ्टींथ और नाइनटीन सेंचुरी के बीच में बंगाल में बहुत सारे मंदिर बने। इन टेम्पल्स में डबल रूफ होती थी या फोर रूफ्ड स्ट्रक्चर होता था, जो कि बंगाल के मंदिरों का एक विशेष फीचर था। जौनपुर जौनपुर में मालिक सरवार ने शरीक किंगडम को स्थापित किया, जो मालिक सरवार फिरोज शाह तुगलक का एक नोबल था। यहाँ पर अटाला मस्जिद और जामी मस्जिद बनी, जो कि जौनपुर की एक डिस्टिंक्ट आर्किटेक्चर की स्टाइल है। सेंट्रल इंडिया में धार, मंडू और चंदेरी, ये कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पर कि मध्य भारत की स्टाइल, आर्किटेक्चरल स्टाइल हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर बहुत मस्जिदें हैं, मकबरे हैं और महल हैं। इस स्टाइल के अंदर बिल्कुल सीधे दीवारी दीवारें बनाई जाती थी। आर्च और बीम दोनों को मिक्स करके उनका मिक्सचर का कॉम्बिनेशन बनाया जाता था। ये हमें तुगलक आर्किटेक्चर के अंदर देखने को मिलता है। मालवा की आर्किटेक्चरल स्टाइल के जो मेन फीचर्स थे, ये steeply flights of steps of considerable length leading to their entrance.
कि बिल्कुल सीधे दरवाजे होते थे जो कि बहुत ही ऊँचे ऊँचे होते थे जहाँ से कि एंटर किया जाता था। दूसरे बहुत सारे रीज़न थे, दक्षिण, बिदर, विजयनगर और गुजरात। यहाँ पर इंडिजीनियस स्टाइल आर्किटेक्चर की हमें देखने को मिलती है, लेकिन स्पेशली विजयनगर एम्पायर जो कि दक्षिण भारत का एक हिस्सा था, यहाँ पर हम बिल्कुल फाइनेस्ट आर्किटेक्चरल स्टाइल को देख सकते हैं। विजयनगर शहर अपनी स्थापत्य कला के लिए आज भी बहुत ज़्यादा इतिहास के अंदर जाना जाता है। Thank you.